किसान आंदोलन 2.0 शुरू हो चुका है और सरकार की तरफ से कीलें भी ठोक दी गई हैं। नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। एक बार फिर से किसान जो है वो दिल्ली जाम करने एक बार फिर से पहुँच चुके हैं और कहा है कि हम संसद का घेराव करेंगे। 8 फरवरी को उनका एक बड़ा आंदोलन हुआ जहाँ पे जो सड़क दिल्ली की तरफ जाने वाली थी उस सड़क को पूरा जाम कर दिया गया और जो किसान हैं उनको जाने तक नहीं दिया गया। पुलिस की तरफ से बहुत बर्बरता की गई और हमने आपको एक पहली वीडियो हमने आप, हमने आपको दिखाई थी, इस चैनल पे आपने देखी होगी कि किस तरीके से किसानों के साथ बर्बरता की गई, वहाँ की जो महिलाएँ हैं उनके साथ बर्बरता की गई, किस तरीके से जो, अ, लेडी पुलिस ना होके जो पुरुष पुलिसकर्मी थे उन्होंने किस तरीके से उनको पकड़ पकड़ के लेके जा रहे थे, भर रहे थे, लेकिन संख्या इतनी ज्यादा थी कि उनको ले जाया नहीं गया, डिटेन नहीं करा गया, संख-, संख्या बल इतना ज्यादा दिख रहा था उसमें। और अब इसमें एक और चीज सामने आई है कि 13 फरवरी को फिर से किसान एक बार दिल्ली का घेराव करने निकल रहे हैं, अपनी मांगों को पूरा करने निकल रहे हैं। जिन किसानों को अन्नदाता कहा जाता है और कहा जाता है कि इनके जरिए से ही हमारे घर में खाना मिलता है, जब ये, जब ये लोग खेती नहीं करेंगे तो हमारे घर में खाना कैसे आएगा। उसके बाद उन्हीं किसानों के साथ इस तरीके की चीजें सामने आती हैं। उनकी क्या ही मांग थी, जो अभी जो 2021 में जो आंदोलन हुआ था उसमें उनकी जो मांगे थी एमएसपी को लेकर, अभी तक उस पर कुछ जारी नहीं किया गया। इसी वजह से किसान में आक्रोश दिख रहा है। एक बार फिर से जो किसान आंदोलन 2.0 इसका नाम दिया गया है, फिर से एक बार किसान जो है वो दिल्ली का घेराव करने पहुँच रहे हैं। जो तानाशाही सरकार है उसके खिलाफ जो है अब वो खड़े हो रहे हैं और कह रहे हैं कि अपनी मांगे पूरी किए बिना हम इस बार वापस नहीं जाएँगे। मुख्य तौर पर 12 मांगे बता रहे हैं किसान जो है वो कह रहे हैं हमारे मुख्य तौर पर 12 मांगे, अगर इन 12 मांगों को पूरा नहीं किया जाता है तो हम इस बार वापस नहीं जाने वाले हैं। किसान जो 24-24 घंटे खेती में काम करता है, अपने बारे में ना सोच के दूसरों के बारे में सोचता है और हमारे घर तक खाना पहुंचाता है, और उसी के बाद उन्हीं को जो कॉर्पोरेट कंपनियाँ होती हैं लूट कर ले जाती हैं और किसान के हाथ में कुछ नहीं बचता है। एमएसपी की मांग जो करी गई थी किसानों से, उसके बाद सरकार ने उसको नहीं सुना है। बार-बार किसान आंदोलन कर रहा है और इस बार भारी संख्या में लोग जो है वो दिल्ली का घेराव करने निकल चुके हैं। पहले 8 फरवरी को हुआ और उसके बाद अब 13 फरवरी को सुनने में आ रहा है कि 13 फरवरी को इस बार किसान जो है दिल्ली का घेराव करने निकलेंगे। लेकिन सरकार जो तानाशाह सरकार है उसने पहले से ही कीले ठोक दी हैं और कहा है कि हम जो किसानों को है वो दिल्ली में नहीं आने देंगे। इस पूरी जो खबर है इसे बहुत लोग प्रतिक्रियाएँ दे रहे हैं, हम आपको पढ़ के सुना देते हैं। इस पे योगेश मीना लिखते हैं, 13 फरवरी दिल्ली कूच में शामिल होने आ रहे कर्नाटक के किसानों को भोपाल में ट्रेन रोककर गिरफ्तार किया गया। उनके साथ पुलिस द्वारा मारपीट करी गई एवं फोन छीने गए। किसान नेता शांता कुमार की पत्नी गंभीर रूप से घायल हुई। सीपी हैशटैग कल किसान दिल्ली कूच करो, हैशटैग FARMERPROTEST। मतलब जो किस कर्नाटक से आ रहे किसान थे, जब वो भोपाल पहुँचे तो वहीं पे ट्रेन रोककर उनको मारा पीटा गया, उनके साथ बर्बरता की गई और यहाँ तक कि उनके फोन तक छीन लिए गए। जो किसान नेता है शांता कुमार की पत्नी गंभीर रूप से घायल हो चुकी हैं। मतलब आप सोचिए कि किसान जो हमें खाना देता है, जिसे अन्नदाता कहा जाता है, उसके साथ किस तरीके से सरकार जो है व्यवहार कर रही है, मारपीट कर रही है और उन्हें अपनी मांगे पूरी करने के लिए दिल्ली तक आने नहीं दे रही है, घेराव तक करने नहीं दे रही है। जो कर्नाटक से किसान आ रहे थे, भोपाल तक पहुंचने वाले थे, भोपाल ट्रेन में ही उन्हें रोक दिया गया और किस तरीके से उन्हें मारा पीटा गया, फोन तक छीन लिए गए। 2021 में जो आंदोलन हुआ था उसमें आपने देखा होगा कई हजारों किसान उसमें मारे गए थे 2021 के आंदोलन में। उसके बाद 2024 में एक बार फिर से किसान आंदोलन शुरुआत हो ही चुकी है और 13 फरवरी को वो घेरने आ रहे हैं। किसान जो है कोई आतंकवादी नहीं है कि किस तरीके से उन्हें रोकने के लिए कीलें ठोकी जा रही हैं, बैरिकेडिंग करी जा रही है जगह जगह और भारी संख्या में पुलिस तैनात करी जा रही है कि किसान जो है आगे ही ना बढ़ पाए और अपनी मांगे संसद तक पहुंचा ही ना पाए। मतलब आप देखिए, जैसे अन्नदाता कहा जाता है कि किसान जो है पेट भरने का काम करता है लोगों का, अगर किसान खेती ही ना करे, खेती करना ही छोड़ दे तो लोग खाएंगे क्या, सब्जियां कहाँ से आएंगी और लोगों का पेट कैसे भरेगा। उसके बाद किसान जो है सिर्फ अपनी मांगे लेकर संसद पहुंच रहा है तो कीलें ठोकी जा रही है कि अगर आतंकवादी आतंकवादी के रूप में एक तरीके से लिया जा रहा है कि उनको रोक रोकने के लिए कीले तक ठोकी जा रही है। किसान जो है भारी भारी संख्या बल में आ रहा है तो उन्हें रोकना मुश्किल हो रहा है, तो किस तरीके की बैरिकेडिंग की जा रही है, कीले ठोक दी जाए। लेकिन किसान जो है वो हार मानने तक को तैयार नहीं हो रहा है। उन्होंने कह दिया हम बैरिकेडिंग तोड़ेंगे लेकिन आगे बढ़कर रहेंगे और इस बार जो हमारी मांगे हैं वो साफ तौर पर बारह मुख्य मांगे जिसे हम पूरी करवा के रहेंगे। एमएसपी के नाम पर जिस तरीके से किसानों को पहली बार भी संकोच में रखा गया था, उसके बाद अब किसानों ने ठान लिया है कि इस बार हम वापस नहीं जाने वाले हैं। आठ फरवरी को बहुत ही भारी संख्या बल में लोग दिखे गए थे। जिस तरीके से नोएडा नोएडा से जो दिल्ली जाने वाला रास्ता था उस तक को बंद कर दिया गया था। वहां पे आपको तस्वीरें दिखाई थी हम लोगों ने कि किस तरीके से वहां पे महिला जो थी, महिला रुकने को तैयार नहीं थी, बस वाला जो है बस चलाने को तैयार हो गया था, लेकिन वो बस के सामने बैठ गई थी और वही कह रही थी कि हमारी मांगे पूरी करो, हमने सरकार से कुछ उनकी धन दौलत नहीं मांगी है, सिर्फ एक चीज मांगी है एमएसपी, और हमारी जो मुख्य मांगे हैं उनको पूरा करो, वरना हम इस बार हिलेंगे भी नहीं और जाएंगे भी नहीं। किस तरह का से सरकार जो है जो कहती है कि हमने 2014 के बाद से किसानों के लिए सबसे ज्यादा काम करा है, भाजपा सरकार जो है दावे वादे करती है, जगह जगह पोस्टर लगाती है किसानों के लिए, किसानों के लिए समर्पित सरकार बताती है अपने आप को, और उसके बाद वही किसान जो है उसी सरकार से परेशान है और आंदोलन करने पर उतर आए हैं, भारी संख्या में आंदोलन कर रहे हैं ताकि उनकी जो मांगे हैं वो पूरी कर दी जाए। पिछली बार जो 2021 में आंदोलन हुआ था उसके बाद उन्हें खालिस्तानी ठहरा दिया गया था कि किसान जो है अगर PROTEST करेंगे तो उन्हें खालिस्तानी ठहरा देंगे, लेकिन इस बार उन्होंने सोच के रखा है मांगे पूरी करवाए बिना हम लोग नहीं जाएंगे। सोनल लक्ष्मी लिखती हैं, तानाशाही कितना भी रोक ले, इनकलाब जरूर आता है, किसान अपना रास्ता खुद बनाता है। मतलब किसान जो है अब बैरिगेटिंग तोड़ने को तैयार हो गया और अपना रास्ता खुद बनाएगा और सरकार तक अपनी मांगे पहुंचा के रहेगा और इस बार मांगे पूरे हुए बिना वो नहीं जाएगा। राकेश इस पर लिखते हैं, किसान आ रहे हैं, देखना है सरकारी कीले और बैरिगेट्स कितने दमदार हैं। किसानों की आवाज को रोकना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। किसानों को रोकना इस बार मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन सा हो गया है, क्योंकि किसान अब रुकने वाले नहीं है। साथ ही साथ ये भी बताया जा रहा है कि वो अपने साथ छह महीने का जो है राशन लेके आ रहे हैं और बाकी उन्होंने बैकअप में भी राशन रखा है। अपने साथ छह महीने का राशन भी लेकर आ रहे हैं और बैकअप में भी उन्होंने राशन रखा है, कई महीनों तक का राशन जो है उन्होंने रखा हुआ है और साथ में ट्रैक्टर पे राशन लेके आ रहे हैं। आपको तस्वीरें हमने आपको पहले भी वीडियो में दिखाई दी किस तरीके से बर्बरता की जा रही है, लेकिन किसान जो है हार मानने को तैयार नहीं है। उसके बाद और भी लोग अपनी एक्स पे प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। बीरबल चौधरी लिखते हैं, गाँव के खेतों का पानी अब इनकी आंख में आ गया है, किसान अपनी हक के लिए अब शहरों में आ गए हैं। हैशटैग किसान विरोधी नरेंद्र MODI, हैशटैग किसान, हैशटैग किसान आंदोलन पार्ट टू। इस ये किसान आंदोलन पार्ट टू कहा जा रहा है और कहा भी ये जा रहा है कि जो MODI सरकार है, नरेंद्र MODI है, जो प्रधानमंत्री हैं हमारे, वो किसान विरोधी हो गए हैं। जहां वो कहते हैं हम किसान में समर्पित सरकार है, लेकिन दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो कहा जा रहा है कि जो किसान के विरोध में जो सरकार है वो नरेंद्र MODI की सरकार है, किसान विरोधी सरकार है। इतने साल से अपनी मांगों को वो बोल रही है, अपनी मांगे रख रही है, लेकिन उसके बाद भी उनकी मांगे नहीं सुनी जा रही। तभी भारी संख्या बल में किसानों को गाँव छोड़कर अब शहर आना पड़ रहा है दिल्ली की घेराबंदी करने। इस पे तिलोक राम लिखते हैं, बॉर्डर तो ऐसे सील कर रहे हैं जैसे मानो चीन से घुसपैठिए आ रहे हैं, घुसपैठिए आ रहे हों। अगर इतनी ही तैयारी चीन बॉर्डर पर करते तो आज भारत की जमीन चीन के कब्जे में नहीं होती। डरपोक कहीं का छप्पन इंच, मतलब जहां पे छप्पन इंच का सीना बताने वाले नरेंद्र MODI को इन्होंने डरपोक कह दिया है और कहा जा रहा है कि अगर इतनी तैयारी चीन के घुसपैठी आ रहे होते, अगर तब की होती तो हमारी जो, जो हमारी जमीन है वो चीन के पास नहीं होती। किस तरीके से कीले तक लगाई जा रही हैं, बैरिगेटिंग की जा रही है कि सर, जो किसान जो है वो सरकार तक, वो संसद तक पहुंच ही ना पाए। इस पर सुप्रिया श्रीनेत लिखती हैं, किसान आंदोलन के लिए जो भी किसान जाएगा उसके वाहन सीज कर दिए जाएंगे, कानूनी कार्रवाई होगी, पासपोर्ट रद्द कर दिया जाएगा। धन्यवाद। हरियाणा के गांव-गांव में धमकाने पहुंची खट्टर की पुलिस। अजित अंजुम इस पर लिखते हैं, पंजाब और हरियाणा के हजारों किसान ने दिल्ली कूच की तैयारी कर ली है, सरकार ने उन्हें रोकने की तैयारी कर ली है। किसानों का कहना है MODI सरकार ने वादा खिलाफी की है, अब हमें सरकार पर भरोसा नहीं है। MODI सरकार की तरफ से कल तीन मंत्री फिर किसान नेताओं से चंडीगढ़ में बातचीत करेंगे। इस बीच आंदोलनकारी किसानों को डराने के लिए पुलिसिया हथकंडों को इस्तेमाल हो रहा है। मतलब सीधे तौर पर किसानों ने अब ये कह दिया है कि हम अभी सरकार पर, सरकार पर भरोसा नहीं रहा है, भाजपा सरकार जो है उस पर भरोसा नहीं रहा है। अब हम जो है, अब हमें आंदोलन करना पड़े, चाहे भारी संख्या बल दिखाना पड़े, चाहे हमें पुलिसकर्मी रोकने के लिए बैरिगेट लगा दे, कीड़े लगा दे, अब हम रुकने वाले नहीं हैं।
अब हम अपनी जो मांगे हैं वो पूरी करवा कर ही रहेंगे। उसके बाद अब तेरह फरवरी को एक बार फिर से इनका बड़ा आंदोलन होने जा रहा है। अब देखना है किस तरीके से बैरिगेटिंग जो की गई है, अब वो बैरिगेट को तोड़कर आगे बढ़ पाते हैं कि नहीं बढ़ पाते हैं या उन्हें वहीं रोक दिया जाएगा। बाकी जो पूरा किसान आंदोलन पार्ट टू जो स्टार्ट हो चुका है, इस पे आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। शुक्रिया।